नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत बहुत बहुत स्वागत करता हूं आई के लिए youtube channel पे। तो बिहार यूनिवर्सिटी के जो भी ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके भी Result duplicate बताए जा रहे थे और जिनकी भी Result आने वाली थी, जैसे कि स्नातक की यहाँ पे Result आने वाली थी अट्ठारह से इक्कीस सेशन वालों की, जिनका हाल ही फिलहाल में यहाँ पे दो हज़ार बीस में जनवरी में एग्जामिनेशन हुआ था और जिनका जो duplicate Result था, जो, जो कि Result यहाँ पे आपको उनतीस फरवरी को निकाली गई थी और उनतीस फरवरी के Result ठीक निकलते बाद यहाँ पे काफ़ी सारी गड़बड़ियाँ Result में पाई गई थी। तो इसके ऊपर यहाँ पे मैं आपको न्यूज़ लेकर के आया हूँ, बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले अगर हम न्यूज़ की देखें यहाँ पे, तो वेतन के लिए हड़ताल पर गए बीबी कर्मचारी और उसका कामकाज यहाँ पे हो गया है ठप। तो अब यहाँ पे ये सबसे बड़ा सवाल यही है कि आपका इस बीच में Result ठीक हो पाएगा या आपका Result निकलेगा या नहीं निकलेगा। तो इसी पे आपको जो है रिपोर्ट और भी कई सारी निकल कर के आएंगी। अब कल जैसे सोमवार हो जाता है तो आपको कल भी बहुत सारी रिपोर्ट देखने को मिलेगी इसके ऊपर। अब यहाँ पे कर्मचारी जब हड़ताल पे जा चुके हैं यहाँ पे और मतलब कर्मचारी काम नहीं कर रहे हैं, तो इस बीच में आपके Result ठीक होने में फिर से बाधाएं आएंगी और इसके बाद जो Result निकलने वाली थी उसमें भी काफ़ी सारी बाधाएं आपको देखने को मिलेंगी। और एग्जामिनेशन की अगर हम बात करें, एग्जामिनेशन फॉर्म जैसे भरे जाने की बात कही जा रही थी, तो कुछ दिन पहले ये भी कहा गया था कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की प्रक्रिया जारी की जाएगी। लेकिन यहाँ पे ये लोग जब आप देख रहे हैं कि ये लोग जब आपका कामकाज ठप कर करके पूरी तरीके से हड़ताल पर जा चुके हैं और ये लोग काम कुछ कर नहीं रहे हैं, तो आपके यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म भी नहीं भरी जाएगी और यहाँ पे पोर्टल ओपन नहीं किया जाएगा यूनिवर्सिटी की तरफ से। अब ये जो हड़ताल है, इन लोगों के जो भी दरमाहा जो भी चलता है, इनका जो भी तनख्वाह चलता है, ये सब में कुछ कटौतियाँ हुई हैं। साथ ही साथ बहुत लोगों के पेंशन मतलब रुके हुए हैं, कई लोगों के पेमेंट नहीं मिले, तो इसके वजह से यहाँ पे मतलब दिक्कतें आई हैं, इसके वजह से ये लोग हड़ताल पर जा चुके हैं। और यहीं पे अगर मैं बात करूं कि अब बच्चे परेशान हैं कि अब हमारा कॉलेज कब खुलेगा, यूनिवर्सिटी कब खुलेगा, कब हमारे Result जो है आएंगी, तो यहाँ पे मैं आपको सबसे बड़ी बात बता दूं कि आज जो है लॉकडाउन फोर की घोषणा होने वाली थी और मैं आपको इस पे लिए चलता हूं कि लॉकडाउन फोर का घोषणा तो हो चुका है, पूरे देश में इकतीस मई तक बढ़ाया गया है, यहाँ पे लॉकडाउन जो है आपको बढ़ा दिया गया है और नया नया जो है गाइडलाइन यहाँ पे जारी कर दिया गया है। अब नया गाइडलाइन क्या होने वाला है आने वाले थोड़े से स्नैप में हम देखेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपका जो है लॉकडाउन फिर से बढ़ गया है और इकतीस मई तक बढ़ गया है। तो ये आप जल्दी से इस वीडियो को शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में। आपको जहाँ भी शेयर करना है इस वीडियो को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे इस वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी करेंगे। और अब मैं अब यहाँ पे आगे आपको लेकर चलता हूँ कि लॉकडाउन फोर पॉइंट ओ यानी कि आपका जो लॉकडाउन जो फोर पॉइंट ज़ीरो अगर आप कहेंगे तो चल रहा है, अब जो आज से जो स्टार्ट हो गया है और इसमें जो है स्कूल कॉलेज खुलने का कोई भी उम्मीद नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि इसके ऊपर तो कोई भी रिपोर्ट ही नहीं जारी किया गया है गवर्नमेंट की तरफ से कि स्कूल कॉलेज को खोला जाएगा कि नहीं खोला जाएगा। अगर मैं आज की करंट सिचुएशन की बात करूं, करंट सिनेरियो की अगर मैं बात करूं, तो यहाँ पे जो है आपको पटना में फिर से छप्पन केसेस निकले हैं कोरोना वायरस के, और तो और यहाँ पे गवर्नमेंट जो है स्ट्रिक्टली इसके ऊपर एक्शंस ले रही है और स्कूल कॉलेज कोचिंग सेंटर्स को नहीं खोलने का यहाँ पे बात कर रही है। अब इसी बीच में अब आपकी जो पढ़ाइयाँ रुकी हुई हैं, अगर आप कॉमर्स स्ट्रीम से हैं तो अगर आपको कॉमर्स की क्लासेस करने हैं B Com one, B Com two, B Com part three से अगर आप हैं, अगर आपको क्लासेस करने हैं तो हम यहाँ पे जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड करा रहे हैं जहाँ पे जा कर के आप अपना जो है क्लास कर सकते हैं ऑनलाइन और लाइव क्लास में आप अपने सवाल भी पूछ सकते हैं। हम लाइव क्लास कराते हैं यूट्यूब पर, ठीक है, तो आप वहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आप बी कॉम के स्टूडेंट हैं तो। अगर अदर की किसी स्ट्रीम के हैं तो उसके लिए भी मैं आपको बता दूंगा Online Class के लिए, लेकिन अगर आप बीकॉम के स्टूडेंट हैं तो आप ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में करिए कमेंट और बोलिए कि हम बीकॉम के स्टूडेंट हैं। Part one, part two, part three आप किसी भी पार्ट के हों आप ज़रूर कमेंट करें और हम आपको लाइव क्लासेस प्रोवाइड कराएंगे। तो ये है एक सवाल जो कि था आप सबसे बड़ा, और यहाँ पे लॉकडाउन फोर जो है अब आपको घोषित हो गया है। तो होप सो आप लोग अपने घर में रहिए और स्वस्थ रहिए और सुखी रहिए। तब तक के लिए चलता हूँ, धन्यवाद।